आपके सामने है T V S Apache R T R one sixty two V जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में बहुत सारी नई नई अपडेट लेके आई है। वो सब क्या अपडेट है, वो सब आज हम डिस्कस करेंगे। आपको इसमें नॉर्मल वाली की मिलती है, जैसे कि आपको हर बाइक में देखने को मिल जाएगी। ये बाइक आपको T V S star automobile Nagina में अवेलेबल है। कॉन्टैक्ट डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसका जो है की इंस्टॉलेशन कर लेते हैं, आपको कैसी इसमें डिस्प्ले देखने को मिलेगी। तो आपको फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको स्पीडोमीटर, गियर शिफ्ट एडवाइज़र और इसमें बहुत सारे, अगर आप इसके अपडेट वेरिएंट में जाते हैं तो उसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जैसी फैसिलिटी देखने को मिल जाएंगी, चार्जिंग पोर्ट भी देखने को मिल जाएगा 2024 में। इस बाइक में आपको इंजन चेक, न्यूट्रल वगैरह की लाइट भी देखने को मिल जाएगी। ये बाइक 160 सीसी की है और बहुत पावरफुल बाइक मानी जाती है अपने सेगमेंट में। फ्रंट में आपको ट्रांसपेरेंट विंडशील्ड मिलती है, वहीं पे आपको एलईडी जो है स्प्लिट वाली टेल लाइट और हेडलाइट देखने को मिलेगी। हेडलाइट में आपको दो एलईडी डीआरएल्स भी देखने को मिल जाएंगे। टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलते हैं, काफ़ी मजबूत इसमें आपको सस्पेंशन देखने को मिल जाएंगे। वहीं पे अगर बात की जाए तो फ्रंट टायर प्रोफाइल आपको जो देखने को मिलेगी वो नब्बे नब्बे सत्रह की देखने को मिलेगी, टू एट्टी एम एम डिस्क के साथ। ये बाइक आपको सिंगल चैनल और डुअल चैनल एबीएस में देखने को मिल जाएगी, सिंगल डिस्क और डुअल डिस्क में भी देखने को मिल जाएगी। ये बाइक बहुत सारी फैसिलिटी से लैस है, जैसे कि इसमें आपको फुल्ली मेटल का एग्जॉस्ट भी देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर बात की जाए तो बहुत सारी इसमें आपको अपडेट देखने को मिलेगी, जैसे कि एलईडी टेल लाइट है, मैंने बताया था आपको स्प्लिट वाले ग्रैब हैंडल देखने को मिलेंगे। 13 लीटर फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ ये बाइक आपको देखने को मिलेगी। ग्राफिक्स बिल्कुल चेंज हो चुके हैं, जैसे कि पहले आपको स्टिकरिंग वगैरह मिलती थी, वो सब अब बिल्कुल चेंज हो चुके हैं। ये बाइक आपको बहुत सारे कलर में देखने को मिल जाएगी, ब्लैक, वाइट, रेड, येलो, बहुत सारे कलर इसमें आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन one of the most demanding colour है ब्लैक और वाइट। इसमें इसमें आपको जो टेल मिलती है वो थोड़ी बाहर की साइड में देखने को मिलती है। स्पोर्टी लुक है, फैमिली टाइप और स्पोर्टी लुक दोनों इसमें मिक्स करके दिए गए हैं आपको। आर टी आर 160 इसके काउल पे लिखा हुआ मिल जाएगा। पहले 180 में भी आती थी लेकिन अब आनी बंद हो गई है। इस बाइक की इतनी अच्छी परफॉर्मेंस है कि इसे आप 6-7 साल भी चलाएंगे तो भी इसकी परफॉर्मेंस डाउन नहीं होती है। रियर में आपको मिग वाले सस्पेंशन देखने को मिल जाएंगे जो कि स्प्रिंग लोडेड है। एडजस्टेबल वाले इसमें आपको फुटरेस्ट देखने को मिलेंगे। सिंगल सीट मिलती है, फैमिली टाइप और स्पोर्ट टाइप दोनों में देखने को मिल जाएगी ये बाइक आपको। डुअल कॉम्बिनेशन है स्पोर्ट्स और फैमिली टाइप बाइक का। सिंस 1982 की इसमें आपको टैंक पे वेजिंग मिल जाएगी। इस बाइक का जो माइलेज है वो लगभग 40 टू 45 के बीच का आपको देखने को मिलेगा। साइड पैनल पे Apache देखने को मिलेगा। बहुत सारे बेसिक से फीचर और बहुत सारी अपडेट मिल जाती है। इसमें आपको जिस ट्रिप मीटर भी मिल जाते हैं दो दो, और उसके बाद में इसमें आपको मोड भी देखने को मिलेगी, अर्बन मोड और एक होती है रूरल मोड, एक होती है इको मोड। तो बहुत सारी मोड देखने को मिल जाती हैं। लगभग 3 मोड इसमें आपको देखने को मिलेंगी, जैसे कि आप जिस हिसाब से चलाते हैं रेन मोड मिलती है, अर्बन मोड मिलती है, तो उस हिसाब से आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो इतने कुछ फीचर मुझे नहीं लगता किसी अदर बाइक में आपको देखने को मिल जाएंगे। टीवीएस इतने कुछ फीचर आपको प्रोवाइड कर रही है इसमें। वहीं पे अगर बात की जाए इस बाइक में आपको सिंगल हॉर्न मिलता है, स्प्लिट वाले आपको लेग गार्ड देखने को मिल जाएंगे। अब बात की जाए अगर इंजन की तो 160 सीसी का 4 स्ट्रोक ऐसा इंजन देखने को मिलता है जो कि मैक्स पावर 13 पीएस की जनरेट करता है 7500 आरपीएम के साथ, और मैक्स टॉर्क ये लगभग आपको चौदह पॉइंट अट्ठावन एन एम का देता है पाँच हज़ार पाँच सौ आरपीएम के साथ। तो इतना कुछ इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। अब अगर बात की जाए लुकिंग की तो आपके सामने है लुकिंग कितनी धांसू लुकिंग के साथ ये मिलती है। अगर आप इसे पल्सर के मुकाबले कंपेयर करना चाहे तो थोड़ी बेटर परफॉर्मेंस देती है मोर देन पल्सर। वहीं पे अगर बात की जाए इसमें इसमें आपको ट्यूबलेस टायर देखने को मिलेंगे फ्रंट और रियर में। अगर आप इसके अपडेट वर्जन में जाते हैं, पहले ट्यूब के साथ आती थी, अब भी जो इसके कुछ वेरिएंट है उनमें आपको ट्यूब वाले टायर देखने को मिलेंगे। और 2024 में जो इसका इंजन है वो एफआई सिस्टम से लैस है, मतलब कि आप पहले आपको पेट्रोल टी मिलती थी वो नहीं मिलेगी अब। सेंसर लगा हुआ है वो फ्यूल टैंक से अपने आप अपने हिसाब से पेट्रोल ले लेता है। और इसमें एक बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट आने वाली है 2024 के लास्ट में। अगर आप T V S Apache R T R लेना चाहते हैं 160 में तो ये बहुत अच्छी रहेगी आपके लिए, क्योंकि बहुत सारी नई नई फैसिलिटी आ चुकी हैं अब बाइकों में। आप देख सकते हैं side stand cut off sensor भी देखने को मिल जाएगा, मिडल स्टैंड भी देखने को मिल जाएगा। तो आप मुझे बताइएगा आपको ये बाइक कैसी लगी और आपको T V S Apache R T R one sixty कैसी लगती है, 125 कैसी लगती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट बाइक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।